Hello Dosto, micromax in 2b दोस्तों ये स्मार्टफोन का मेरा सात दिन हो चुका है, स्मार्टफोन को मैं यूज़ कर रहा हूँ और इन सात दिनों में मुझे स्मार्टफोन में क्या-क्या चीज़ें अच्छी मिली है और क्या-क्या चीज़ें अच्छी नहीं मिली है वो मैं आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और दोस्तों micromax in 2b का अभी तक हमने तीन वीडियो अपलोड कर दिया है। पहला वीडियो Unboxing का, दूसरा वीडियो Charging Test का और तीसरा वीडियो BGMI का एक गेम प्ले का। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद जाकर आप उसको भी देख सकते हैं। बाकी अगर स्मार्टफोन की प्राइसिंग की बात करें तो माइक्रोमैक्स ने यहाँ पर पाँच सौ रुपया प्राइस इंक्रीज कर दिया है। अगर 464 की बात करें 8500 इसकी प्राइसिंग है और 664 की प्राइसिंग है 9500। अगर आपने स्मार्टफोन को पहले खरीद लिया है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने पाँच सौ रुपया सेव कर लिया है। एडवांटेजेस की बात करें, सबसे पहला एडवांटेज स्मार्टफोन का डिस्प्ले। यहाँ पर आपको दिया गया है 6.5 इंचेस का एच डी प्लस का I P S display और यहाँ पर डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है। वीडियो एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसका। साथ में यहाँ पर 400 नीट्स का पीक ब्राइटनेस है, तो ब्राइटनेस लेवल काफ़ी बेहतरीन है। इंडोर और आउटडोर दोनों में आपको काफ़ी अच्छा दिखाई देगा और ख़ासकर धूप में इसका ब्राइटनेस काफ़ी उभर के आता है। तो ओवरऑल इसका डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है और साथ में हमने BGMI खेला है तो वहाँ भी मुझे डिस्प्ले क्वालिटी इसका काफ़ी अच्छा लगा। तो ओवरऑल डिस्प्ले के मामले में फ़ोन में आपको कोई भी कॉम्प्लेन नहीं मिलेगा। दूसरा एडवांटेज की बात करें स्मार्टफोन का बिल्ड और डिज़ाइन। यहाँ पर डिज़ाइनिंग के मामले में काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइनिंग है। सनराइज इफेक्ट आपको देखने मिलेगा और देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। बिल्ड की बात करें यहाँ पर प्लास्टिक बैक मिलेगा, पर यहाँ पर जो स्ट्रांगनेस है ये काफ़ी अच्छा है। साथ में जो डिज़ाइनिंग है ये काफ़ी सुंदर है। पीछे में आपको टेक्सचर डिज़ाइनिंग देखने मिलेगा जहाँ पर कोई भी स्क्रैच वगैरह लगने का कोई भी चांसेस नहीं है। तो ओवरऑल डिज़ाइनिंग भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। तीसरा एडवांटेज दोस्तों कैमरा के मामले में, रियर में डुअल कैमरा है थर्टीन प्लस टू मेगापिक्सल और फ्रंट में फाइव मेगापिक्सल कैमरा मिलेगा। पर कैमरा का जो शॉट्स है दोस्तों मुझे पर्सनली बोलो तो काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी क्लियर शॉट्स ले रहा है, डिटेलिंग काफ़ी सुंदर है और कलर कॉम्बिनेशन मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ओवरऑल प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी बेहतरीन कैमरा दिया गया है। चौथा पॉइंट की बात करें स्मार्टफोन का प्रोसेसर, बहुत लोगों का एक डाउट है कि यूनिसॉक टी सिक्स वन जीरो आखिर कैसा प्रोसेसर है, क्योंकि प्रोसेसर एक नया है, हमने कभी इसे यूज़ नहीं किया है। क्या प्रोसेसर अच्छा है या अच्छा नहीं है? और बहुत लोगों का ये भी डाउट है कि micromax in 1B में मीडियाटेक हीलियो जी थर्टी फाइव दिया था, क्या उससे ये प्रोसेसर अपग्रेड है या डाउनग्रेड है? तो दोस्तों यहाँ पर हमने BGMI test भी किया है, आप जाकर देख भी सकते हैं। वहाँ पर BGMI काफ़ी स्मूथली खेल पा रहे थे। साथ ही यहाँ पर स्मूथ और अल्ट्रा ग्राफिक्स में आप BGMI खेल पाएंगे। साथ में जो गेमिंग एक्सपीरियंस है काफ़ी अच्छा मिलेगा और डे टू डे लाइफ का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छे से संभाल ले रहा है। ओवरऑल यूनिसॉक टी सिक्स वन जीरो प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी बेहतरीन प्रोसेसर है और अभी तक मुझे प्रोसेसर में कोई भी कंप्लेन नहीं मिला।
पांचवा पॉइंट की बात करें स्मार्टफोन का स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको कोई भी एड्स, कोई भी फालतू के ब्रोटवेयर्स देखने नहीं मिलेंगे, कोई भी एप्लीकेशंस जो आपके यूज़ का नहीं है एकदम नहीं दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इससे क्या हुआ अच्छा कि आपका जो रैम मैनेजमेंट है ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। साथ में जो इंटरनल स्टोरेज है, यहाँ पर जो फालतू के एप्लीकेशंस जो एमबी को खा लेते हैं वो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से मैनेज है। तो ओवरऑल यहाँ पर स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा मिलेगा आपको और कोई भी दिक्कत नहीं मिलने वाला है। साथ में यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट और फेस लॉक देखने मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छे से काम करता है। अब चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन के डिसएडवांटेज के बारे में। तो सबसे पहला डिसएडवांटेज है स्मार्टफोन का कैमरा। कैमरा का क्वालिटी तो काफ़ी अच्छा है, पर कैमरा में जो पोर्ट्रेट मोड है ये आपको पसंद नहीं आएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो ब्लर इफेक्ट है ये बिल्कुल भी प्रॉपरली नहीं है। कभी-कभी आपके बॉडी या आपके फेस में आ जाता है। तो अगर इसे माइक्रोमैक्स अपने अपडेट से ठीक कर दे तो काफ़ी अच्छा है, पर ये थोड़ा सा ज़्यादा एनोइंग लगता है मुझे। दूसरा डिसएडवांटेज की बात करें स्मार्टफोन का हीटिंग इशू। हीटिंग इशू बोलना एक गलत रहेगा, एक हीट बोल सकते हैं कि स्मार्टफोन हीट होता है जब भी आप गेमिंग करते हैं लगभग 40 से 50 मिनट। अब इतना गेमिंग करेगा तो कोई भी स्मार्टफोन हीट होगा, तो वैसा ही ये भी स्मार्टफोन हीट होता है। तो आपको इसके बैक साइड और इसके फ्रंट साइड में थोड़ा सा हीटिंग देखने मिलेगा और ये ऑटोमेटिकली कूल भी हो जाएगा। पर दोस्तों हीटिंग के दौरान जो गेमिंग का कंसिस्टेंसी है, जो गेमिंग आप खेलते हैं वहाँ पर आपको लैग देखने नहीं मिलेगा, ये चीज़ काफ़ी अच्छा है। बाकी एक थोड़ा सा हीट आपको देखने मिलेगा जब भी आप एक्सेसिव गेमिंग करेंगे यहाँ पर। तीसरा डिसएडवांटेज की बात करें स्मार्टफोन का स्पीकर। स्पीकर का साउंड तो काफ़ी बेहतरीन है, पर दोस्तों स्पीकर का जो प्लेसमेंट है पीछे में ये मुझे पसंद नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों जब भी आप गाना वगैरह सुनेंगे और अगर आपने स्मार्टफोन को ऐसे टेबल पर रख दिया तो आपका गाना का वॉल्यूम कम हो जाएगा, क्योंकि टेबल से आपका स्पीकर ढक जाएगा और वॉल्यूम आपको कम सुनाई देगा। अगर इसके जगह अगर आपका स्पीकर बॉटम में होता तो काफ़ी बेहतरीन होता। तो ये मुझे प्रॉब्लम एक देखने मिली स्पीकर के मामले में। बाकी दोस्तों स्मार्टफोन में और कोई प्रॉब्लम तो मुझे देखने नहीं मिला। अगर आपके पास भी micromax in 2b है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर मेरे ऑनेस्ट रिव्यू की बात करें या ऑनेस्ट ओपिनियन की बात करें तो 8500 में फोर जी बी का रैम, सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल मेमोरी स्मार्टफोन मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा। इसका डिस्प्ले मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसका कैमरा का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और दोस्तों एक बार बताना भूल गया आपको, स्मार्टफोन का बैटरी 5000 एम एच की बैटरी है, काफ़ी बड़ी बैटरी दिया आपको, और बैटरी का जो बैकअप है ये काफ़ी अच्छा है। तो ये एक एडवांटेज और ऐड कर लीजिए कि इसका बैटरी का बैकअप आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप सी पोर्ट भी दिया गया है। तो ओवरऑल यहाँ पर स्मार्टफोन मुझे काफ़ी पसंद आया, प्राइसिंग के हिसाब से काफ़ी बेहतरीन स्मार्टफोन है। स्टॉक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस मिलेगा, कोई भी फालतू के ऐड, कोई भी फालतू के एप्लीकेशंस देखने नहीं मिलेंगे, और प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, गेमिंग वगैरह काफ़ी आराम से कर पाएंगे। और मेन पॉइंट स्मार्टफोन की कंपनी माइक्रोमैक्स, जो कि एक मेड इन इंडिया कंपनी है। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन काफ़ी बेहतरीन है, प्राइसिंग के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छा स्पेक्स प्रोवाइड कर रहा है, और बोल सकते हैं कि 8500 में आप स्मार्टफोन को ले सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपके पास भी micromax in 2b है और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।